दोस्तों, अगर अभी तक आपको PM Aawas Yojana का पैसा नहीं मिला है, यानी कि घर बनाने के लिए सरकार की तरफ से कोई भी आपको आर्थिक सहायता नहीं मिली है, तो एक बार फिर से गवर्नमेंट ने इसका ऑनलाइन आवेदन शुरू कर दिया है, जिसमें दोस्तों अब आपको एक बार फिर से अप्लाई करना पड़ेगा, जिसके बाद PM Aawas Yojana का जो पैसा है वो आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा, जिसके बाद आसानी से आप घर बना सकते हैं। और आवेदन करने का जो प्रोसेस है ये भी ऑनलाइन है। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे और आवेदन करने के कितने दिन बाद पैसे मिलेंगे, सब कुछ, ठीक है। तो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना। दोस्तों, PM Aawas Yojana में अप्लाई करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल फोन या लैपटॉप में कोई भी एक ब्राउजर ओपन करना है और यहाँ पर ई श्रम टाइप करके सर्च करना है। आपके सामने पहला लिंक आएगा ई श्रम होम का, तो इसी लिंक के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों आप क्या करेंगे, गो टू मेन पेज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, जिसके बाद आपके सामने ई श्रम कार्ड का पोर्टल ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों आप ई श्रम कार्ड के पोर्टल से ही PM Aawas Yojana के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले आना है, उसके बाद यहाँ पर लॉगिन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब लॉगिन करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर टाइप करेंगे, वही मोबाइल नंबर देना है जो आपके आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, ठीक है। जिसके बाद दोस्तों कैप्चा कोड जो है उसे यहाँ पर टाइप करना है और सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वह ओटीपी आप यहाँ पर टाइप करेंगे और नीचे सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर आधार डिटेल अब आपको देना होगा, तो यहाँ पर आप अपना जो आधार नंबर है ये बॉक्स के अंदर जो है टाइप कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर ओटीपी को सिलेक्ट करना है, कैप्चा कोड को यहाँ पर एंटर करना है, उसके बाद सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद दोस्तों आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक रहेगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, उसे आपको यहाँ पर टाइप करना है और वैलिडेट के ऊपर क्लिक कर देना है। जिसके बाद इस तरह से आपका प्रोफाइल ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों भूल कर भी आपको चेकबॉक्स पे क्लिक नहीं करना है, वरना आपका ई श्रम कार्ड डिलीट हो जाएगा, ठीक है, इस पर मत क्लिक करना। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, अपडेट ई के वाई सी इंफॉर्मेशन के ऊपर क्लिक कर देंगे। आपके सामने इस तरह से जो है पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे गवर्नमेंट के जो नए नए स्कीम है वो ई श्रम कार्ड के पोर्टल पर ऐड कर दिया गया है, यहीं से डायरेक्टली आप अप्लाई कर सकते हैं। तो PM Aawas Yojana में अप्लाई करने के लिए आप यहाँ पर क्या करेंगे, हाउसिंग वाले स्कीम पर क्लिक कर देंगे। जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपके सामने दोनों स्कीम ओपन हो जाता है, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण और प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन, यानी कि दोनों का यहाँ से अप्लाई हो सकता है। अप्लाई का यहाँ पर ऑप्शन भी दिया हुआ है, ठीक है, यहीं से आप अप्लाई कर पाएंगे। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो यहाँ पर प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, इसके आगे अप्लाई के ऊपर क्लिक करना होगा। अगर आप शहरी क्षेत्र से हैं तो यहाँ पर प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन दिया हुआ है, इसके आगे जो अप्लाई का बटन है इसी पर क्लिक करके आपको फॉर्म भरकर सबमिट करना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों अप्लाई करने से पहले मैं आपको इनके जो बेनिफिट्स हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पर आई बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको इस स्कीम के बारे में पूरी जो जानकारी है वो दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है।
यहाँ पर बेनिफिट्स जो है वो आप यहाँ पर पूरा का पूरा देख सकते हैं, जिसमें दोस्तों मेंशन किया गया है कि आपको कितने पैसे दिए जाएंगे घर बनाने के लिए, कितने दिन में आपको पैसे मिलेंगे, ठीक है, वो पूरा जानकारी यहाँ पर दिया गया है। क्या होता है, अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग जो है अमाउंट दिया जाता है। और यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसके बारे में भी बताया गया है कि कौन-कौन लोग दोस्तों एलिजिबल हैं और कौन-कौन लोग यहाँ पर अप्लाई करके जो है PM Aawas Yojana का लाभ ले सकते हैं, ठीक है। तो ये भी आपको यहाँ पर रीड आउट कर लेना है। उसके बाद नीचे आप देखेंगे तो एप्लीकेशन प्रोसेस दिया हुआ है कि कैसे आपको अप्लाई करना है। तो अप्लाई करने का जो प्रोसेस है ये ऑनलाइन है, ऑनलाइन मैं आपको बता दूंगा। यहाँ पर सात आठ स्टेप बताया गया है जिससे आपको अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा यहाँ पर आकर सबसे पहले आपको रीड आउट करना है, उसके बाद क्लोज करना है। अब अप्लाई करने के लिए जैसे अगर आप शहरी क्षेत्र से तो अर्बन के आगे अप्लाई के ऊपर आपको क्लिक करना है। इस तरह से दोस्तों आपके सामने PM Aawas Yojana का पोर्टल ओपन होगा, तो इसे आप यहाँ से कट कर देंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी क्षेत्र का जो पोर्टल है ये ओपन हो गया है, ठीक है। यहीं से दोस्तों अप्लाई करने का ऑप्शन दिया है, apply for P M A Y U two point zero, आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहीं से आप अप्लाई कर सकते हैं डायरेक्टली। और यहाँ पर दिया है स्कीम गाइडलाइंस, यानी कि जो 2.0 स्कीम आया हुआ है इसका गाइडलाइंस के ऊपर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अब गाइडलाइन दोस्तों यहाँ पर आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में आप पढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करते हैं, हिंदी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का एक पीडीएफ ओपन हो जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये जो पीडीएफ है इसे दोस्तों सबसे पहले आपको अच्छी तरह से पढ़ लेना है, क्योंकि पूरा का पूरा पीडीएफ हिंदी में है तो आपको अच्छे से समझ में भी आएगा कि यहाँ पर क्या-क्या बताया गया है, ठीक है। तो अप्लाई करने से पहले आप इसे पूरा अच्छी तरह से पढ़ लेंगे ताकि दोस्तों आप अप्लाई करेंगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी दिक्कत ना आए, ठीक है। इसमें सारी चीज़ें बताया गया है कि कैसे अप्लाई करना है और कैसे आपको पैसे मिलेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों अप्लाई करने के लिए आपको करना क्या होगा, apply for P M A Y urban two point zero के ऊपर क्लिक करना है। इस तरह से आपके सामने दोस्तों पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर पहले ही ऑप्शन दिया apply for P M A Y U का मतलब है अर्बन, तो इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इंस्ट्रक्शन आता है, आप यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है। तो इसमें दोस्तों यहाँ पर स्कीम्स के बारे में बताया गया कि कितने पैसे मिलेंगे, 2.5 लाख यहाँ पर बताया गया है घर बनाने के लिए, ठीक है। अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग अमाउंट दिया जाता है, तो आपको ये चेक करना पड़ेगा आपके स्टेट में। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्लिक टू प्रोसीड के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पे जैसे आप क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड, कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा वो यहाँ पर बताया गया है। तो यहाँ पर सबसे पहला जो डॉक्यूमेंट है वो है आवेदक का आधार कार्ड, यानी कि दोस्तों जो अप्लाई कर रहे हैं उनका आधार कार्ड होना जरूरी है, आवेदक का आधार कार्ड, ठीक है। उसके बाद परिवार के सदस्यों का आधार कार्ड, यानी कि आपके परिवार के सभी लोगों का आधार कार्ड जरूरी है, ठीक है।
उसके बाद आवेदक के सक्रिय बैंक खाते का विवरण, यानी कि एक एक्टिव बैंक खाता भी आपके पास होना चाहिए। आय प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, ठीक है। जिसके बाद जाति प्रमाण पत्र भी आपके पास होना चाहिए, आप जिस भी कास्ट से आते हैं, ठीक है। जिसके बाद भूमि दस्तावेज जहां पर घर बन रहा है, यानी कि ज़मीन का दस्तावेज भी चाहिए होगा, तो ये पूरा डॉक्यूमेंट आपके पास होना ज़रूरी है, ठीक है। अब यहाँ पर अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है, प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक कर देना है। अब इस तरह से आपके सामने एलिजिबिलिटी चेक का फॉर्म आएगा, तो ये छोटा सा फॉर्म है, इसे आपको भरना है। सबसे पहले हाउस होल्ड एनुअल इनकम बताना है, आपके फैमिली का जो पूरा एनुअल इनकम है वो आपको यहाँ पर टाइप करना होगा रुपीज़ में, ठीक है। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर आएंगे सेलेक्ट मिशन कंपोनेंट, तो यहाँ पर दोस्तों आप अपने हिसाब से जो भी मिशन कंपोनेंट है, B L C, H P जो भी है वो सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर बताना है कि आपका इंडिया में कहीं और पक्का मकान तो नहीं है। इंडिया में कहीं पे भी अगर आपका पक्का मकान है तो यस करेंगे, नहीं तो आप इसे नो कर देंगे। अगर इंडिया में कहीं पे भी आपका पक्का मकान है और आप यस करते हैं तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है, आप एलिजिबल नहीं होंगे। उसके बाद यहाँ पर पूछा जाता है कि पिछले 20 साल में सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर स्टेट गवर्नमेंट से आपने हाउसिंग स्कीम का कोई बेनिफिट तो नहीं लिया है। अगर लिया है तो यस करना पड़ेगा, नहीं लिया है तो आप इसे जो है नो कर देंगे। उसके बाद एलिजिबिलिटी चेक के ऊपर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद इस तरह का ऑप्शन आता है, तो मतलब आप एलिजिबल हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर अपना आधार नंबर टाइप कर देना है अप्लाई करने के लिए। आधार कार्ड पर जो आपका नेम है उसे आपको यहाँ पर टाइप करना है। उसके बाद नीचे आना है, चेक बॉक्स पे क्लिक करके आपको कंसेंट देना है, जनरेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक रहेगा उस पर एक ओटीपी आएगा, तो यहाँ पर आप इसे ओके कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको वही ओटीपी टाइप कर देना है और सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट कर देते हैं उसके बाद दोस्तों आपके सामने मेन फॉर्म ओपन हो जाता है। उसमें आपको अपना पर्सनल डिटेल डालकर सबमिट करना है और जो ज़रूरी दस्तावेज है उसे अपलोड कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपका काम खत्म हो जाता है, आपको वेट करना है। जैसे दोस्तों आपका जो है एक्सेप्ट हो जाएगा, आपको मैसेज आ जाएगा, उसके बाद पैसा भी आपके बैंक खाते में आ जाएगा। तो अगर आप शहरी क्षेत्र से हैं तो आप ऑनलाइन अप्लाई करके PM Aawas Yojana का जो लाभ है उसे ले सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो कैसे अप्लाई करना है, चलिए वो भी मैं आपको जो है बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो मैंने आपको अर्बन का तो बता दिया पूरा प्रोसेस, अब मैं आपको ग्रामीण वाले ऑप्शन का बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अप्लाई के ऊपर क्लिक कर देते हैं। आपके सामने दोस्तों PM Aawas Yojana ग्रामीण का जो पोर्टल है ये ओपन हो जाता है। अब दोस्तों जो ग्रामीण क्षेत्र है ना, वहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई करने का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता, ठीक है। अब यहाँ पर कैसे आप अप्लाई करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आवेदन आपको ऑफलाइन करना पड़ेगा। आवेदन करने के लिए आप अपने गाँव के जो प्रधान हैं उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या फिर जो पंचायत के मुखिया हैं उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर वो लोग आपकी हेल्प नहीं करते हैं तो डायरेक्टली आप जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर पीएम सहायक बैठते हैं उनसे कॉन्टैक्ट करके आप अपना फॉर्म भरकर सबमिट करवा सकते हैं, समझ रहे हो। तो वहाँ से दोस्तों आपको जो है डायरेक्टली बेनिफिट मिल जाएगा PM Aawas Yojana ग्रामीण का, समझ गए। तो शहरी क्षेत्र में ऑनलाइन अप्लाई हो जाता है, ग्रामीण में दोस्तों कैसे अप्लाई करना है वो मैंने आपको बता दिया। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर देना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।